हेलो एवरीवन, कैसे हो सब यार? सब बढ़िया? चलो I hope आप सबको पार्ट वन समझ में आया हो। And this is the first time जब मैं ये आपकी वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ खुद की, तो चलो बढ़िया। So gender religion and caste का पार्ट वन आप सबने देखा है और सबको बहुत thanks, सबने तुम सबने देखा, काफ़ी सारे कमेंट्स आए थे। और ये पार्ट टू है। चलो तो शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले मैं एक चीज़ बताना चाहता हूँ कि जब वीडियो आप देख रहे हो तो प्लीज़ इसका मैं पीडीएफ भी अवेलेबल कराता हूँ, तो आप उस पीडीएफ को भी साथ में रख के देखें, वीडियो प्रिंट करा लो, फ़ोन में रख के देखो, बट ज़रूरी है कि पीडीएफ को भी ध्यान में रखो, पीडीएफ भी बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। चलो तो फिर हम सीधे सीधे चैप्टर शुरू करते हैं। और चैप्टर पिछली क्लास में मैंने एक क्वेश्चन दिया था और उस क्वेश्चन का आंसर काफ़ी कम लोगों ने दिया, बट एक आध आंसर्स मुझे मिले जो बहुत ही बढ़िया आंसर थे। तो ये रहा वो सवाल कि if casteism and communalism वाला question are bad, what makes feminism a good thing. तो इसी के लिए मुझे एक आंसर आया है, वो मैं आंसर मैंने नीचे पोस्ट कर रखा है। ये आंसर है शालिनी गुप्ता का, कोचिंग की है, class 10th की है, बहुत ही अच्छा अटेम्प्ट किया, वेरी गुड, एंड काफ़ी अच्छा आंसर किया तुमने, that's a good thing. So मुझे ये आंसर आया, मुझे काफ़ी अच्छा लगा। अच्छा लगता है जब बच्चे रिस्पॉन्स देते हैं किसी भी क्लासरूम के टॉपिक्स पे, ऐसा लगता है कि वो पढ़ रहे हैं। चलो फिर आगे के टॉपिक हमारा जो है वो कम्युनलिज्म है, Religion, कम्युनलिज्म एंड पॉलिटिक्स। बिना देर किए हुए सीधे सीधे कम्युनलिज्म को पढ़ते हैं, ठीक है। देखो कुछ बातें हैं जो मैं बताता हूँ। दुनिया में बहुत, ये पूरी बात जो यहाँ से लेकर यहाँ तक, यहाँ तक है, क्योंकि ये जो सॉरी ये सब तो हो चुका है ना। हाँ एक सेकंड, वेट वेट, ये तो बाकी अभी, हाँ ये हो चुका था, यहाँ से पढ़ना था, ये वाला टर्म पढ़ना था। चलिए कम कम्युनलिज्म से स्टार्ट करना था तो यहीं से स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के। तो सुनिएगा, देखिए दुनिया भर में बहुत सारे Religion हैं, सबके अपने आइडियाज़ हैं, सबके अपने आइडियल्स हैं, सबकी अपनी वैल्यूज़ हैं, और जितने भी Religion हैं सबके अपने, और इनको ना उठा करके आप पॉलिटिक्स में जब रखते हो तो पॉलिटिक्स में एक अच्छा रोल प्ले करती हैं। That's a good thing. ये पॉलिटिक्स के अंदर अपना अच्छा रोल प्ले करती हैं। गांधी जी भी ने कहा था, मार्टिन लूथर किंग ने भी कहा था, बड़े बड़े नेता जो भी हुए हैं उन्होंने इस बात को कहा है कि जब भी आप धर्म से जुड़ी चीज़ों को उठा करके, धर्म से जुड़ी चीज़ के जो उसके मोरल्स हैं, जो उसके बेसिक्स हैं, एथिक्स हैं, धर्मपंथी नहीं बनना है। हमारा जो संविधान है हमें धर्मनिरपेक्षता सिखाता है, हमें पंथ निरपेक्षता सिखाता है, that is secular secularism. हम कम्युनल नहीं हैं। और क्या होता है, कम्युनल होना और कम्युनलिज्म, वो हम इसमें पढ़ेंगे कि हमें कम्युनल क्यों नहीं होना चाहिए, हमें सेकुलर क्यों होना चाहिए। तो देखो, जब भी इनको धर्म के विचारों को उठा करके जब आप राजनीति में लेके आएंगे तो राजनीति में एक अच्छा रोल प्ले होता है, ये बात बताया जा रहा है। और नेता के नेता को चाहिए कि कभी-कभी वो धर्म से जुड़े चीज़ों में जैसे रिलीजियस प्रैक्टिस करे, लाइक कि अगर कोई नेता है वो गणेश चतुर्थी है तो उस पर बधाई दे, कोई बकरीद है तो बधाई दे, गुरु नानक जयंती है तो बधाई दे, बुद्ध धर्म का कोई उपासक है उनकी कोई जयंती है तो उस पर बधाई दे। ये काम होता है हर नेता का एज अ सेकुलर कंट्री में, ताकि उससे किसी भी तरह का डिस्क्रिमिनेशन पैदा ना हो, किसी तरह का ऑपरेशन पैदा ना हो। आइए कम्युनलिज्म को सीखते हैं, कम्युनलिज्म क्या होता है। देखिए, कम्युनलिज्म की शुरुआत होती है राष्ट्र से ही। जब आप धर्म को राष्ट्र से निहित करते हैं तो, और जब धर्म को राष्ट्र से जोड़ने की कोशिश करते हैं तो दिक्कत शुरू होती है असली, कि भारत जैसे देश में हिंदू समाज, बौद्ध समाज, सिख समाज हमेशा हमेशा से ही इसमें सर्वोपरि रहे थे। भारत में मुस्लिम समाज का आगमन सातवीं शताब्दी के बाद हुआ है, ऐसा इतिहास में माना जाता है। सातवीं शताब्दी से पहले भारत में इनका कोई अस्तित्व नहीं था, पर सातवीं शताब्दी के बाद में जब भारत में इस्लामिक धर्म अपने चरम पे पहुंचा और आज अपने चरम पे है भी, तो भारत जैसे देश को चाहिए कि वो हर धर्म का सम्मान इज्जत करे, हर धर्म का सम्मान करे, हर धर्म के लोगों का सम्मान करे। और ये काम कौन करेगा? ये हमारे देश के नेता का काम है, क्योंकि देश लोगों से बनता है और नेता भी लोगों से ही बनते हैं। तो जो हमारे नेता हैं उनको चाहिए कि देश के बीच में एक जो ये सिस्टम है जिसमें डिस्क्रिमिनेशन ऑपरेशन सब खत्म होता है, हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई जो भी हैं सब आपस में एकजुटता होकर रहें, ये पूरा का पूरा दायित्व नेता का होता है। पर जब यही दायित्व नेता ठीक से नहीं निभा पाते हैं तो देश में कम्युनलिज्म शुरू हो जाता है, सांप्रदायिकता। तो आइए समझते हैं कम्युनलिज्म होता क्या है। तो देखिए, हिंदी में कम्युनलिज्म का एक डेफिनेशन होता है कि संपूर्ण समाज की अपेक्षा धर्म संप्रदाय विशेष के पक्ष में गहरी निष्ठा जो कभी-कभी उग्र व्यवहार या हिंसा को प्रेरित करते हैं। तो जब आप अपने समाज में अपने धर्म को सबसे सर्वोपरि मानने लगे और उसको लेकर के हिंसक दंगे करें और आप जो हो देश चाहे राज्य सब कुछ पीछे छोड़ करके अपना पूरा का पूरा ध्यान अगर सिर्फ और सिर्फ, सॉरी थोड़ा सा डिस्टर्बेंस होता है कभी कभी दिन में वीडियो रिकॉर्ड करूँ ना तो डिफरेंट टाइप के साउंड्स वगैरह आते रहते हैं, नॉइज़ पॉल्यूशन वगैरह, ठीक है, तो खैर उस पर ध्यान नहीं देना है, आपको क्लास से मतलब होना चाहिए। ओके, सो हमारा जो क्लास है सुनिए, कम्युनलिज्म के बारे में बता रहा था। तो ये हमारे लोगों का दायित्व है, हमारे नेता का दायित्व है कि ये सोशल जो कम्युनिटी है इसके बीच में बैलेंस बना करके रखे, और यह हमारा भी दायित्व है, हमारा भी कर्तव्य है कि हम अपने आसपास किसी भी तरह का कम्युनल माहौल ना बनने दें। ठीक है, तो आइए देखते हैं कि कम्युनलिज्म किस तरह से पॉलिटिक्स से जुड़ा हुआ है और किस तरह से इसके अलग-अलग तरह के प्रकार हैं कम्युनलिज्म के। सुनिए, तो कहता है पहला वाला, the most common expression of communalism is in everyday beliefs those routinely involve religious prejudices, stereotypes of religious communities and belief in the superiority of one religion over the other. सबसे बड़ी तो दिक्कत यह है कि जो, अ, हमारे एवरीडे लाइफ में जो कम्युनलिज्म है उसका ये है कि पहले से ही प्रेजुडिस पाल के रखे हैं, पहले से ही स्टीरियोटाइप्स लोग हैं जो धर्म को लेकर वामपंथी विचारधारा वाले लोग हैं। एक कम्युनल बिलीफ है अपने को सुपीरियरिटी बनाने का, मैं हिंदू, मैं मुसलमान, मैं सिख, सब खुद को सुपीरियर बनाने, बनाने में लगे हुए हैं, सब अपने धर्म को सर्वोच्च सम्मान दिलाने में, दिलाने में लगे हैं। देश, अ, इन सब में बड़ा भयानक तरह से पिसता है। धर्म को ऊपर रखते रखते देश कब नीचे आ जाता है, आपके लोग कब नीचे आ जाते हैं, इस बात का किसी को ध्यान नहीं होता। इवन हमारे नेता लोगों को भी इस बात का ध्यान नहीं। लोग तो खैर इसमें पिसी पिसते ही हैं। कह रहा है कि इसके बाद से कि this is so common that we often to fail to notice it even when we believe in it. हम इस बात को जान रहे होते हैं, हम इन पर भरोसा कर रहे होते हैं, पर कब हम इस चीज़ के शिकार हो जाते हैं हमें इसका पता भी नहीं चलता। धर्म पे विश्वास रखना बहुत ज़रूरी है, पर मैं ही बड़ा हूँ, मैं ही सबसे ऊपर हूँ, ये नहीं मानना चाहिए इंसान को। यहाँ पे दिक्कत शुरू होती है। आपका धर्म महान है, अच्छी बात है, पर दूसरे के धर्म के साथ मजाक करने का, उनकी तौहीन करने का आपको कोई भी हक नहीं दिया गया है। यहीं से कम्युनलिज्म की पहली शुरुआत होती है। आइए दूसरा सुनिए। Communal mind often leads to a quest for political dominance of one own religious community. जब एक, एक जो कम्युनल माइंड होगा ना, वो किसी भी तरह, जब वो, अ, न-, मतलब पॉलिटिक्स के अंदर में आएगा तो अपने Religion को सबसे ऊपर रखेगा और अपने को टॉप प्रायोरिटी देगा और दूसरे को नीचे झुकाने की पूरी तरह से कोशिश करता है। ठीक है, खुद का डोमिनेंस बनाना चाहेगा। For those belonging to majority, majority community this takes from the majoritarian dominance. जो मेजॉरिटी कम्युनिटी वाले हैं वो मेजोरिटेरियन बनाएंगे, और जो माइनॉरिटी वाले हैं वो इसमें पिसेंगे और वो अपना एक सेपरेट पॉलिटिकल यूनिट बनाने की कोशिश करेंगे और बन भी जाता है। ये सब चीज़ें हैं। तीसरा, पॉलिटिकल मोबिलाइजेशन एक टर्म है। सबसे पहले समझिए कि मोबिलाइजेशन क्या होता है। The act of organising और preparing something up such as group of people for a purpose. Mobilisation का मतलब होता है कि किसी भी तरह का एक कार्यक्रम, किसी भी तरह का एक उद्देश्य हो जो किसी, जो लोगों को खास मकसद के लिए तैयार करना होता है।
Political mobilization on religious line is another form of communalism. जब आप इस तरह की विचारधारा को लेकर के पॉलिटिक्स में वामपंथी विचारधारा को लेकर के जाएंगे तो ये भी एक तरह का सांप्रदायिक माहौल बनाता है, कम्युनलिज्म कहलाता है। This involves the use of sacred symbols, religious leaders, emotional appeal and plain fear in order to bring the followers of one religion together in the political arena. अब इसको बढ़ाने के लिए लोग किस तरह से पॉलिटिक्स को, पॉलिटिक्स में ये आएगा वो समझिए। लोग सिंबल्स का इस्तेमाल करते हैं, लोग इमोशनल दाव खेलते हैं, लोग इमोशनली लोगों को एक दूसरे के प्रति भड़काते हैं वगैरह वगैरह, बहुत सारी चीज़ें होती हैं। ठीक है। In electoral politics is this often involves a special appeal to the interest और emotions of voters of one region in preference to other. Vote पाने के लिए यादव यादव, सिंह सिंह, भूमिहार, पंडित जी, मुसलमान, सिख, ईसाई सबको एकजुट किया जाता है कि किसी तरह से वोट मिल जाए। आप वोट तो जुटा लेते हैं पर धर्म बांट देते हैं, लोगों को बांट देते हैं। इससे क्या होता है, लोगों के बीच में कम्युनल माहौल पैदा होता है। अब इलेक्ट्रल पॉलिटिक्स क्या होता है, देखो, India is divided into different areas for the purpose of elections, these are called electoral constituencies. अब इंडिया को डिफरेंट डिफरेंट पार्ट्स में डिवाइडेड है तो इनको, इनको डिफरेंट डिफरेंट इलेक्शंस कराने पड़ते हैं। अब इन्हीं इलेक्शंस को जो कराया, जो, जो मतलब जो तरीका है कराने का, उसी को ही इलेक्ट्रॉल कॉन्स्टिट्यूंसीज कहते हैं। बेसिकली यही इलेक्ट्रॉल आपका पॉलिटिक्स होता है। ठीक है। Sometime communalism take it most ugly form of a communal violence, riots and massacres. कभी कभी यही कम्युनलिज्म बहुत ही गंदा रूप ले लेता है, जब बहुत बड़ा कोई, कोई कम्युनल वायलेंस हो जाए, दंगे हो जाए, कोई बवाल हो जाए, झगड़े फसाद हो जाए। India and Pakistan suffered some of the worst communal riots at the time of partition. मैंने आप लोगों को क्लासरूम में भी पहले भी बताया है कि पार्टीशन के टाइम पे जो गंदी कम्युनलिज्म हुई थी वो उसमें लाखों लोगों की जानें गई थी, ट्रेनें भर भर के लाशें आती थी, लाशें जाती थी। ठीक है, चलिए इसके बाद हमारा जो टॉपिक है वो है secular state. Communalism was continue to be one of the major challenges to democracy in our country. हमारे देश में सबसे बड़ा जो चैलेंजेस, एक बड़े, एक से बड़े बड़े चैलेंजेस हैं, उनमें एक कम्युनलिज्म भी है। अभी तो तुमको समझ में आ भी गया होगा। The makers of our constitution be aware of this challenge. हमारे जो कॉन्स्टिट्यूशन के बनाने वाले थे वो इस समस्या से पहले ही से ही वाकिफ़ थे, इसीलिए उन्होंने देश को सेकुलर मॉडल पे स्टार्ट किया था और देश को सेकुलर मॉडल दिया था। और there is no official religion for the Indian state. Bharat के, भारत देश के लिए कोई भी ऑफिशियल रीजन नहीं है। जैसे कि श्रीलंका में बुद्धिज़्म है, इस्लाम है पाकिस्तान का, क्रिश्चियनिटी है इंग्लैंड का, हमारे संविधान का कोई स्पेशल स्टेटस किसी भी Religion के साथ नहीं है, हालांकि मेजॉरिटी में होते हुए भी। एक फ़ोटो देख रहे होंगे आप, इसमें ओम का, अ, वहाँ पे आप चांद तारे, that is Muslim symbol, Guru Nanak ji का ऊपर सिंबल है, बहुत सारे सिंबल्स बनाए गए हैं। तो आप ये देख रहे हो कि एक नेता जो होता है उनकी जो कुर्सी होती है वो तमाम धर्म से जुड़ के बनती है। हमारा जो कॉन्स्टिट्यूशन है वो सबको एक प्रैक्टिस अपने Religion को करने का, प्रोपागेट करने का, Religion फॉलो करने का और ना फॉलो करने का हर तरफ का एक फ्रीडम दे रखा है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन ने। हमारे कॉन्स्टिट्यूशन ने प्रोहिबिट कर रखा है discrimination on ground of religion. आप किसी भी इंसान को धर्म के बेसिस पर डिस्क्रिमिनेट नहीं कर सकते। हमारे Religion ने इस पर पूरी तरह से पाबंदी, हमारे कॉन्स्टिट्यूशन ने इस पर पूरी तरह से पाबंदी लगा रखी है। उसके बाद से क्या रहा है, at the same time the constitution allow the state to intervene in the matters of religion in order to ensure equality within religious communities. For example it bans untouchability. पर साथ ही साथ हमारा जो संविधान है इसने स्टेट्स को कुछ अधिकार भी दे रखे हैं आपके Religion के साथ छेड़छाड़ करने के, उसमें अपने दायित्वों को दिखाने के, जैसे कि ज़रूरत पड़ने पे उसमें बदलाव लाने के, जैसे कि ये अनटचेबिलिटी थी, छुआछूत, जिसको अपने नेशनलिज्म इन इंडिया में मैंने पढ़ाया है, आपने पढ़ा है कि वहाँ पे गांधी जी ने इसको ख़त्म किया था, the child the children of God के नाम से, कि उन्होंने ख़त्म किया था छुआछूत को, हरिजन का नाम दिया था। ठीक है, यही बात है। अब understood this sense, secularism is not just an ideology of some parties of persons. This idea constitute one of the foundations of our country. ये जस्ट किसी नेता का या किसी पार्टी का विचार नहीं था सेकुलरिज्म, ये हमारे देश की नींव थी सर। हमारा देश, हमारे देश की जो नींव है ना, सेकुलरिज्म पे ही है। भारत जैसे देश में जहां आज डेढ़ सौ करोड़ से ज़्यादा लोग रहते हैं, यहाँ पर हिंदू मुस्लिम मेजॉरिटी में है सर। आपको लगता है कि मुस्लिम्स या कोई और रीजन माइनॉरिटी में नहीं, ऐसा नहीं है। आप आंकड़े कम पढ़ा कीजिए, आप आंकड़े कम पढ़ा कीजिए और समाज को ज़्यादा देखा कीजिए। आंकड़े क्या बताएंगे, हिंदू भी हैं, मुस्लिम भी हैं, बुद्ध भी हैं, सिख भी हैं, पंजाबी हैं, सब हैं। तो यहाँ पर सेकुलर का होना, सेकुलरिज्म का होना बहुत ज़रूरी है और आपका भी सेकुलर होना बहुत ज़रूरी है। धर्मनिरपेक्ष नहीं होना है, पंथ निरपेक्ष होना है। अब तो NCERT भी इस बात को बदल कर लिखती है, धर्मनिरपेक्ष नहीं कहती, हमें पंथ निरपेक्ष बताती है। ठीक है, चलिए ठीक है। Secular constitution like our is necessary but not sufficient to combat communalism. Secular constitution आवश्यक तो है, बट कम्युनलिज्म को हराने के लिए सेकुलरिज्म का होना काफ़ी नहीं है, क्योंकि communal prejudices and propaganda need to be countered in everyday life and religion based on mobilization need to be countered in the arena of politics. इसको अगर ख़त्म करना है कम्युनलिज्म को तो पूरी तरह से सबसे पहले इसको पॉलिटिक्स की नज़र से इसको देखना पड़ेगा, राष्ट्रीय राष्ट्र की नज़र से देखना पड़ेगा और राजनीति में इस चीज़ को कि इस चीज़ को ला करके तब ख़त्म की जा सकती है। सेकुलरिज्म हमारे पास ऑप्शन है, बट ये किसी तरह से कम्युनलिज्म को ख़त्म नहीं करती है, ठीक है, गारंटी नहीं देती है। आइए अब हमारा जो टॉपिक है उसका नाम है कास्ट एंड पॉलिटिक्स। अब कास्ट और पॉलिटिक्स की तरह से देखिए, देखिए जिस तरह से कम्युनलिज्म था उससे ही जुड़ा हुआ है कास्ट।
हमने कहा है कि we have seen two instances of the expression of social division in the arena of politics, one largely positive and other largely negative. हमने दो इंस्टेंसेस देखे हैं, एक पॉजिटिव आउटकम्स होते हैं तो एक नेगेटिव आउटकम्स भी होते हैं किसी भी Religion के बेसिस पे, सोशल डिवीजन के बेसिस पे। बट कह रहा है let us turn to our final case, ये हमारा फाइनल केस होगा। ये देखिए, that of caste and politics, इसके भी पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों एस्पेक्ट्स हैं। आइए इनको देखते हैं और समझते हैं। सबसे पहले कह रहा है कि कास्ट इनइक्वालिटीज़, जैसे कि gender और Religion, caste division is special to India. Bharat में कास्ट डिवीजन बहुत ही स्पेशल हो जाता है। All societies have some kind of social inequality and some of division of labour. Her society में आपका कास्ट डिवाइडेड है, किसी तरह की सोशल इनइक्वालिटी है और लेबर का डिवीजन तो है ही। Most societies occupation are passed one from generation to another. बहुत सारी सोसाइटी में एक से एक काम दूसरे जनरेशन तक पास होते रहता है। ये काम तो अगर तुम्हारे पिताजी मिट्टी का बर्तन बनाते थे, लकड़ी काटते थे, तो तुम भी यही करोगे, तुम भी यही करोगे और सभी यही करेंगे, ऐसा होता है ना, आप देखते होंगे। और हमने उनको एक नाम दे दिया, लुहाड़, कुम्हाड़, नहीं, इसी तरह से। तो what makes it different from other societies is that in this system hereditary occupational division and sanction by rituals was sanctioned by rituals. Members of the same caste group were supposed to form a social community that practiced the same similar occupation, married with the caste group and did not eat with the members from other caste group. ये ये ना सबसे important चीज़ है जो तुम्हें समझनी चाहिए कि एक काम को पीढ़ी दर पीढ़ी किसी ने किया। अब जब पीढ़ी दर पीढ़ी एक काम बार बार लोग कर रहे थे तो इनके बीच में एक सोशल ग्रुप बन गया, इनकी अपनी कम्युनिटी बन गई। ये अपनी ही कम्युनिटी के लोगों से शादी करेंगे, अपनी ही कम्युनिटी के लोगों के साथ खाएंगे, दूसरे के साथ इन्हें खाने भी नहीं दिया जाता है क्योंकि ये अपना बना लिए। देखो ये यहाँ से शुरू हुआ था, ये किसी धर्म का और किसी का मामला नहीं था, ये किसी पर्टिकुलर धर्म ने क्रिएट नहीं किया था, ये यहाँ पे लोगों ने क्रिएट किया है, यहाँ के लोगों ने। और तुम हिस्ट्री जब पढ़ोगे, मेरे कुछ स्पेशल सेशंस आएंगे उनमें पढ़ना, ये सब शुरुआत यहाँ अंग्रेज़ों ने की थी, किसी हिंदू समाज ने नहीं की थी या किसी मुस्लिम समाज ने नहीं की थी। जाति व्यवस्था सब कुछ यहाँ अंग्रेज़ों का किया धरा है, हमने नहीं किया था कभी ये। देखिए, caste system was based on exclusion of and discrimination against the outcast groups. Outcast groups क्या होते हैं? देखो, आउटकास्ट का मतलब होता है जाति से निकाला हुआ। अब जो लोग इन चीज़ों को नहीं मानते हैं उन्हें जाति से अक्सर निकाल दिया जाता है। तो ये उन्हीं के लिए था कि कास्ट सिस्टम एक्चुअली जो डिस्क्रिमिनेशन पे या फिर एक्सक्लूजन मतलब बाहर निकालने पर उन लोगों के साथ जो हमारे आउटकास्ट ग्रुप्स के थे, they were subjected to the inhuman practice. Inhuman समझ रहे हो, अमानवीयता, उनके साथ बद से बदतर व्यवहार करना, मारना पीटना, धुतकारना, बैठने ना देना, खाने ना देना, उठने ना देना, सब कुछ। इसी के लिए बहुत सारे लीडर्स लाइक ज्योतिबा फूले, गांधी जी, भीमराव अंबेडकर और पेरियार रामास्वामी जैसे लोगों ने इसका कड़ा विरोध किया और इसको ठीक किया था। Social and religious diversity of India है, ये तुम सब पढ़ो, डाउट होगा तो पूछना, इसका खास रिलेशन नहीं है इसमें, बट हाँ ठीक है, तुम पढ़ सकते हो, इसको देख सकते हो, कोई बड़ी बात नहीं है। आओ एक उधर जो लिखा था उन्हीं का नाम है कि जो सुब्रमण्यम स्वामी थे उन्हीं का Naicker advocate and work to establish society in such a caste inequality absent. ये वही बात बताई गई है कि इन्होंने काफ़ी सारा काम किया था इससे कि कास्ट इनइक्वालिटी भारत के अंदर से ख़त्म की जा सके, समाप्त की जा सके, ठीक है। देखो यहाँ पे एक आदमी कह रहा है I don't care what my caste is, why are we discussing all in this text book, are we not promoting caste by talking about caste. जब हम कास्ट के बारे में ही बात कर रहे हैं, हम कास्ट के बारे में, तो क्या हम कास्टिज्म को प्रमोट नहीं कर रहे हैं? चूँकि ये बच्ची है जो कास्ट के बुक को उठा करके फेंक दे रही है, बट कोई बात नहीं, चूँकि ये बच्ची है, तुम देख पा रहे हो कि ये इसने क्या किया, कास्ट के बुक को उठा करके फेंका। ये पेन इतना मोटा कैसे हो गया भाई? अरे वाह, इतना भारी थोड़ी करना था। फाइव, एक सेकंड, हाँ wait, ten, okay done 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 done. ये देखो इसने कास्ट की बुक को उठाया और उठा करके फेंक दिया, कहा कि भाड़ में गया कास्ट, मुझे नहीं पढ़ना, क्योंकि ये बच्ची है, हम कास्टिज्म के बारे में क्यों बात करें। नाउ अब मुझे इसका भी आंसर चाहिए, now answer it, मुझे आंसर भेजना और मैं फिर से इसको पब्लिश करूँगा जिसका सबसे अच्छे आंसर्स होंगे, ठीक है। चलो सो, यहाँ समझेंगे <clears throat> कह रहा है कि आ, कुछ चीज़ें यहाँ पर दी हुई हैं जिन्हें ध्यान समझते हैं। कह रहा है कि partly due to their efforts and partly due to the social economic changes, caste and caste system in modern India have undergone great changes. कुछ उनके एफर्ट से, कुछ हमारे एफर्ट से और कुछ सबके एफर्ट से बहुत सारे सोशल इकोनॉमिक चेंजेस हुए हैं, जिससे हमारे देश में जो कास्ट सिस्टम है इसमें काफ़ी ज़्यादा ग्रेट चेंजेस आए हैं। इसीलिए हमने काफ़ी ज़्यादा इकोनॉमिक डेवलपमेंट किया लार्ज स्केल पे। अर्बनाइजेशन क्या होता है, you know, शहरीकरण। ऑक्यूपेशनल मोबिलिटी क्या होता है, देखो इसका भी लिख रखा है मैंने, ऑक्यूपेशनल मोबिलिटी क्या होती है, आइए देखते हैं। यहाँ पे लिखा है कि पहले यहाँ पे दिखा है shift from one occupation to another usually when a new generation takes up occupation rather than those practice by their ancestor. देखो बेसिकली ऑक्यूपेशनल मोबिलिटी क्या होती है, वो ये होती है, ऊपर लिखा है कि जब एक इंडिविजुअल है जो किसी एक ऑक्यूपेशन के लिए काम कर रहा हो, उसके पिताजी कर रहे थे, वो वो कर रहा है, उसने उसको चेंज कर दिया, उसने बदल करके आईएएस क्लियर कर लिया, upsc क्लियर कर ली, army में चला गया, डॉक्टर बन गया, सब कुछ चेंज कर दिया, तो ये ऑक्यूपेशनल मोबिलिटी कहलाती है। जब आपके एंसेस्ट आपके एंसेस्टर्स इस काम को कर रहे हो, सॉरी, जब उसको आप बदल करके खुद से कुछ नया कर लो। कास्ट हायरार्की, अब देखो कास्ट हायरार्की क्या होती है। देखो यहाँ पे लिखा हुआ है कास्ट हायरार्की एक तरह का एक leader like ladder like formation in which all the caste group are placed to the highest to the lowest caste. Caste hierarchy मतलब हो गया एक बड़ा जाति, फिर उससे छोटा जाति, फिर उससे छोटा जाति, फिर उससे छोटा जाति, दिस वाला, इसी को कहते हैं कास्ट हायरार्की। ये सब अब टूट चुके हैं, ब्रेकिंग डाउन बहुत हद तक Religion देख करके ऐसे अभी, लेकिन रियल पैमाने पर देखा जाए तो नहीं टूटा है, <laughs> नहीं टूटा है, बट हाँ कुछ हद तक ये चीज़ें ख़त्म हो गई हैं।
अभी देखो यहाँ पे क्या रहा है, if a person who lived country, who lived a century ago for return to India, she should be, she लिखा है बट यहाँ ही सी दोनों होना चाहिए था, he should be greatly surprised at the change that has has come about in the country. अगर कोई इंसान बहुत समय पहले यहाँ पे रह करके गया हो और अब वो आएगा तो वो पाएगा कि बहुत ज़्यादा बड़ा बदलाव यहाँ पर हो चुका है, ठीक है। Untouchability has not ended completely despite constitutional provision. सही बात है, अनटचेबिलिटी पूरी तरह से तो नहीं ख़त्म हुई है बट हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में ख़त्म हो चुकी है, ये बात है यहाँ तक, ठीक है। यहाँ पे कुछ बाकी ये सब सेम चीज़ है, आप देख सकते हो। Caste continues to be closely linked to economic status. आज भी जो कास्ट है वो बहुत ही क्लोजली रिलेटेड है हमारे इकोनॉमिक स्टेटस से। अब आइए समझते हैं कि पॉलिटिक्स में कास्ट का क्या रोल है, ठीक है। As in the case of communalism, casteism is rooted in the belief that caste is the sole basis of social community. जैसे कि कम्युनलिज्म का केस था, कास्टिज्म भी उसी तरह का एक बिलीफ है कि सोशल कम्युनिटी में कास्ट का होना बड़ा ही ज़रूरी है, एक तगड़ा मतलब जड़ तक जो लोगों का जुड़ा हुआ है। अब इस तरह की थिंकिंग से according to this way of thinking, people belonging to the same caste belong to natural social community and have the same interest which they do not share with anyone from the another caste. अब इस तरह की मेंटालिटी होगी तो तुम एक कास्ट से जुड़ोगे ही जुड़ोगे, तुम्हारी अपनी सोशल कम्युनिटी हो गई होगी और ये सोशल कम्युनिटी तुम किसी और के साथ शेयर ही नहीं करना चाहोगे, तुम उस सोशल कम्युनिटी में किसी और को एंटर ना करने दोगे। कहीं ना कहीं से कास्टिज्म भी देश को उतना ही बर्बाद कर रहा था जितना कम्युनलिज्म, और दोनों में कुछ खास अंतर नहीं है। बस वो था कि वहाँ कम्युनिटी थी और यहाँ कास्ट है, और कास्ट में यहाँ छोटे छोटे लोग हैं और पूरी की पूरी कम्युनिटी हो जा रही थी, तो वही बात है। नाउ नीचे कह रहा है कि when parties choose candidate in elections they keep in mind the caste composition of the electorate and nominate candidate from the different castes to muster necessary support to win elections. अब नेता इसका फुल फ़ायदा उठाते हैं, देखते हैं कि अच्छा ये यादव है, इसके बड़े वोट्स हैं यहाँ पे, दे दो इसे, खड़ा कर दो इस चुनाव में, यादवों का वोट लेकर आएगा, पंडित जी का वोट लेकर पंडित जी आएंगे, भूमिहारों का वोट लेकर भूमिहार आएंगे, मुसलमान का वोट लेकर मुसलमान आएंगे, वगैरह वगैरह। तो इस तरह से डिवाइड कर करके लोगों को ही नेताओं ने डिवाइड कर दिया और फलाने असेंबली से खड़ा कर दिया, फलाने कॉन्स्टिट्यूंसी से खड़ा कर दिया, कास्टिज्म हो गया और नेता बने। bihar में स्पेशली होता है, मैंने कहीं लिखा भी होगा, देखो bihar नंबर वन, बस कोई इसका स्क्रीनशॉट लेकर अपलोड मत कर देना, केस वेस हो जाएगा मेरे पे। पर क्या करूँ यार, सही बात है ना। चलो आओ नीचे देखते हैं। Political parties and candidate in elections make appeal to the caste sentiment to muster support. लोगों की भावनाओं के साथ, लोगों की जाति के साथ खिलवाड़ की जाती है सर, ताकि आप हमें आओ, हमें वोट दो, हमें वोट दोगे आप तो आ, हम जीतेंगे, हम हिंदू, हम मुस्लिम, हम सिख, दो भाई हमें वोट दो, तुम हिंदू हो तुम मुस्लिम को वोट क्यों दोगे, तुम मुस्लिम हो तुम हिंदू के साथ क्यों खड़े हो। बांट दिया अपनी कुर्सी के लिए। लोग भी इतने पागल हैं कि खुद इस चीज़ में जुड़ जाते हैं, धर्म के नाम पर बर्बाद हो रहे हैं, लूट रहे हैं। खैर कोई बात नहीं।
आइए देखते हैं। Some political party are known to favour some caste in R S the representatives. कुछ पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं जो कास्ट के फेवर में बहुत ज़्यादा काम करती हैं और अपने रिप्रेजेंटेटिव को भी उसी तरह से उतारती हैं और उनको भी उसी नज़र से देखती हैं। Universal Adult Franchise, that is UAF, and the principle of one person one vote compelled political leader to gear up the task of mobilizing and securing political support. अब चूँकि यूएएफ की भी अपनी नीति है जिसने कहा था कि वन पर्सन वन वोट हो, जिससे और हमारे जो नेता है वो और पागल हो चुके हैं और, और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को one vote, one person one vote के लिए जोड़ रहे हैं, तो कास्टिज्म का उपयोग कर रहे हैं इसमें, ठीक है। It also brought new consequences among the people of caste that fit. इसको आप पढ़ते होगे हिथोटो, that is गलत, इसको पढ़ते हैं हितटू। यहाँ पे क्या पढ़ेंगे, हितटू। हितटू का मतलब होता है अभी तक, अनटिल now, लिख दिया है सब। Treated as inferior and low. देखो लोगों के बीच में कॉन्सिक्वेंसेस तो आ चुकी है, चेतना जग चुकी है लोगों के बीच में, और अगर चेतना नहीं जुगी, जगी है तो मैं आपको एक चीज़ यहाँ तक क्लियर कर देता हूँ, अभी ये बात आपको यहीं क्लियर हो जाएगी। देखो लिखा है clearly while caste matters in electoral politics so do many other factors. The voters have a strong attachment to the political parties which is often stronger in their attachment to the caste or community. आया समझ में? देखो भाई, कास्ट कास्ट सब ठीक है, मैं कहता हूँ Narendra Modi prime minister of India, Modi community के कितने लोग हैं? तुम हो, यहाँ पर देखने वाला जितने भी लोग हैं उनमें से एक भी नहीं होगा। How he became the prime minister? इसका मतलब है कि लोगों ने कास्टिज्म को साइड करके, कम्युनिटी को साइड करके वोट दिया है, नेता के ऊपर वोट दिया है, पॉलिटिकल पार्टी को देखकर वोट दिया है। नहीं, तुम कहते हो कि सिर्फ मोदी जी हिंदू कम्युनिटी के वोट लेकर जीत रहे हैं। मैं कह रहा हूँ कि देश में इतने हिंदू हैं क्या कि पूर्ण बहुमत की सरकार बना देंगे बिना मुस्लिम सपोर्ट के, बिना अदर Religion के सपोर्ट के? नहीं ना। तो चाहे वो हिंदू हों चाहे वो मुस्लिम हो, देश को उनके अंदर में चेतना जगी हुई है, जो देश में अच्छा काम कर रहे हैं, जो देश में अच्छे नेता हैं, उनको सपोर्ट किया जा रहा है। आया समझ में? तो कास्ट छोटे छोटे जगह पर bihar जैसे देश में ही, सॉरी राज्य में ही, और यूपी जैसे राज्य में ही, या फिर झारखंड जैसे राज्य में थोड़ा थोड़ा आपका अभी भी कास्टिज्म चल रहा है कहीं कहीं पे, बट कास्टिज्म ऑलमोस्ट हर जगह से बहुत ज़्यादा वोट वोट पॉलिटिक्स में तो बहुत समाप्त हो चुकी है अब तो। bihar को छोड़ दिया जाए तो ऑलमोस्ट हर राज्य में लोग अपने नेता को लेकर के ज़्यादा उत्सुक होते हैं रादर देन देयर कास्ट, ठीक है। सो अब नीचे यहाँ पे कुछ पार्ट्स हैं, मैंने डायरेक्ट वहाँ बताया था, मैं आपको यहाँ पे क्लियर कर देता हूँ। तो ये कहता है कि no parliamentary constituency in the country has a clear, uh, clarity majority of one single caste. सही बात है भाई, अगर तुम कहते हो कास्ट सब कुछ है, पॉलिटिक्स के अंदर में भिड़ा हुआ है, तो कोई भी ऐसी पॉलिटिकल पार्टी नहीं है जो सिंगल कास्ट की वजह से मेजोरिटी में आ गई हो ना।
So, uh, uh, so every candidate and party need to win the confidence of more than one caste and community in the elections. तो हर पार्टी को चाहिए कि वो एक से ज़्यादा जो भी लोग हैं, जो कास्ट हैं, कम्युनिटी हैं, उनके कॉन्फिडेंस को जीते। वो जीत रहे हैं, ऐसा हो रहा है। चलिए, no party win the vote of all the voter of caste. Her party, कोई भी पार्टी ऐसी नहीं है जो हर कास्ट और कम्युनिटी के वोट को जीत जाए। When people say that is a caste is a vote bank, अगर लोग कहता है कि कास्ट एक वोट बैंक है किसी एक पार्टी के लिए, it usually means that a large proportion of the voters from the caste vote for that party. इसका ये मतलब होता है कि एक कास्ट के लोग एक पार्टी के ही लोगों को ज़्यादातर वोट दे रहे हैं, इसलिए वोट बैंक कहा गया है उन्हें। उसी के बाद में जो some voters have more than one candidate from their caste while many voters have no candidate from their caste. कुछ कास्ट ऐसे हैं जहाँ पर एक से ज़्यादा वोटर्स हो जाते हैं, सॉरी उनके लिए सॉरी रिप्रेजेंटेटिव हो जाते हैं कुछ वोटर्स के लिए, और किसी किसी कास्ट में बिल्कुल ही एक एक भी नहीं होते। तो डिपेंड करता है कि आप माइनॉरिटी में हैं कि मेजॉरिटी में हैं। अगर आप मेजॉरिटी में हैं तो आपके कास्ट से दो तीन लोग खड़े हो जाएँ तो कोई बड़ी बात नहीं है, बट अगर माइनॉरिटी में दस पाँच लोग हैं तो उसमें कोई खड़ा नहीं होना चाहता, वो जानता है कि वैसे भी नहीं जीतने जा रहा हूँ मैं। ठीक है, तो यही बात है। और इधर का मैंने आपको क्लियर कर ही दिया। <clears throat> अब एक टॉपिक है पॉलिटिक्स एंड कास्ट। तो कहता है कि politics too influences the caste system and caste identities by bringing them into the political arena, political arena. Politics में कास्ट कुछ इस तरह काम करती है कि जब आप लोगों को एक छतरी के नीचे, एक कास्ट के छतरी के नीचे आप लेकर के आने लगते हो और उनसे अपना काम निकलवाते हो और अपने जितने भी कास्ट आइडेंटिटीज़ हैं by bringing them into the political arena, जब आप उनको नेतागिरी में लेकर आओगे तो ये पॉलिटिकल कास्ट कहलाता है, पॉलिटिक्स एंड कास्ट। ठीक है, सो यहाँ पर एक टॉपिक है जिसको कहा गया है हिडन अपार्थाइड। अपार्थाइड का मतलब होता है रंगभेद। Thus it is not politics that get the caste ridden, it is the caste that get politicized. तो ये पॉलिटिक्स नहीं है जो जातिग्रस्त है, ये जातियां हैं जो राजनीतिग्रस्त हैं। वाह, what a statement. तो फिर से समझो, ये वो पॉलिटिक्स नहीं है जो जातिग्रस्त है, ये कास्ट है जो राजनीतिग्रस्त है। अब ये बहुत सारे फॉर्म्स लेता है। पहला, each caste group try, tries to become bigger by incorporating within the neighboring caste or subcaste which were earlier excluded from it. अब कोई कास्ट है, उससे निकल कर तीन चार कास्ट और बन गए, तो बहुत अब ये जो बड़ा कास्ट है वो नहीं चाहता है कि जो कास्ट निकल कर उनसे बने उनको सपोर्ट करूं, उनको सपोर्ट नहीं करते, उनसे अलग हो जाते हैं। पहली गलती ये होती है। दूसरी सुनो, various caste group are required to enter into coalition with other castes और community and thus enter to dialogue and negotiations. अब चाहिए ये कि बहुत सारे कास्ट ग्रुप एक साथ एक गठबंधन बनाए, एक से ज़्यादा कास्ट के कम्युनिटी के, और एक साथ किसी बातचीत करें, एक साथ कोई नेगोशिएशन करें। New kind of caste group have come up in the political arena like backward and forward caste group. अब जो नए कास्ट सिस्टम है, जैसे कि लोग पहले कास्ट था, अब वो बैकवर्ड फॉरवर्ड हो गया, इसको भी पॉलिटिकल एरिना में आए हुए कुछ समय हो गया है, तो इस तरह से देखा जा सकता है। Thus caste play different kind of role in, इसलिए इस कारण से कास्ट जो है हमारा वो डिफरेंट काइंड ऑफ पॉलिटिकल जो हमारा ग्रुप है, जो कास्ट ग्रुप है वो पॉलिटिकली शो करता है, बहुत अच्छा रोल प्ले करता है अलग अलग टाइप पे। कुछ सिचुएशंस में expression of caste differences in politics gives many disadvantage community of the space and demand their share of power. कुछ केसेस में ये बहुत गड़बड़ हो जाती है और बहुत ज़्यादा दिक्कत पहुंचाती है कास्ट को, डिमांड्स को वगैरह, या फिर कम्युनलिज्म को कभी-कभी अंजाम देती है, पर कुछ केसेस में ये काफ़ी सही भी काम करती है। कह रहा है कि so in this sense the caste politics has help from the Dalit and OBC. देखो ये हेल्प है कि अगर कोई दलित को और ओबीसी को काफ़ी हेल्प किया ताकि वो एक अच्छा डिसीजन लेने में बन सके। सेवरल पॉलिटिक, देखो आरक्षण वगैरह ला करके इनके लिए। Several politic and non political organisation have demanding up getting end to discrimination against particular caste. अब बहुत सारी पॉलिटिकल पार्टीज ऐसी भी हैं जो किसी भी पॉलिटिक्स को लेकर के कास्ट, उनके अंदर का डिस्क्रिमिनेशन, उनके कास्ट को लेकर के उनको जो व्यवस्थाएं दी गई हैं वो ख़त्म करो, बंद करो भाई। जैसे कि हम सभी तो ये चाहते हैं कि अब ये ख़त्म हो। जनरल के बच्चों के साथ कितनी दिक्कतें होती हैं ये तो जनरल वाले ही जानते हैं, हम तो समझ सकते हैं बेहतर। सो, कहता है for more dignity and moral access to land resource and opportunities. हाँ, अगर आपको देना ही है तो आप उनको पैसे दो, उनको रिसोर्सेज दो, पर डिस्क्रिमिनेशन बंद करो अब इन सब रिजर्वेशन वगैरह के केस में। So at the same time the exclusive attention to the caste can produce negative result as well as in the case of religion politics based on the caste identity alone is not very healthy in democracy. दुनिया का कोई भी देश अगर सिर्फ और सिर्फ कास्ट पॉलिटिक्स Religion पे बेस्ड होएगा तो वो देश के लिए बहुत ही हानिकारक है, वो अपनी डेमोक्रेसी के लिए बहुत हानिकारक होगी। याद रखिएगा, बहुत सारे नेगेटिव रिजल्ट्स भी देगा। It can divert attention from other pressing issues like poverty. ये सीधे सीधे देश में चल रही बड़ी बड़ी समस्याओं से नज़र हटा देता है, जैसे कि गरीबी है, विकास है, करप्शंस है, इनसे हटा देता है। In some caste case, in some cases caste division leads to tension, conflict and even कभी कभी तो केसेस ऐसे भी होते हैं जिनमें आपका कॉन्फ्लिक्ट, वायलेंस वगैरह भी हो जाता है। तो चलो बच्चों यार, एवरीवन, ये आपका क्लास आज का ख़त्म हो गया। Gender रीजन का लास्ट टॉपिक था, अब आपका क्लास ख़त्म हो गया। अब आपके जो ये शुरू होने वाले, मैं बता रहा हूँ, आंसर राइटिंग के सीरीज़ शुरू होंगे। आंसर राइटिंग के कि किस तरह से आपको आंसर राइटिंग करना है, आंसर राइटिंग शुरू होने वाले हैं। आज की क्लास ख़त्म होगी। अब ये भी ऑनलाइन वीडियोस आएंगे, क्लासरूम में भी डिस्कस होंगे, तो प्लीज़ ये वीडियो देख करके अब जो भी डाउट्स हों कमेंट में भी पूछ सकते हो, पर्सनल मैसेज करके पूछ सकते हो। ये है मेरा नंबर, ये है मेरा नंबर, और, और आप लोग यहाँ पे पूछ सकते हो डायरेक्टली डाउट्स मेरे से। दूसरा हमारा Telegram है NCERT Baba का, आप लोग उसे भी ज्वाइन कर सकते हो, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। पीडीएफ फाइल अटैच कर दी जाएगी इसमें आपको Telegram के लिंक में, वहाँ से जाकर आप पीडीएफ फाइल डाउनलोड कर सकते हो। चलो, have a good day, जय हिंद, टेक केयर, बाय बाय।